वेल गाइस तो फाइनली एईडब्ल्यू के इस हफ्ते का डायनामाइट ओवर हो चुका है और आज यहाँ पर एईडब्ल्यू के डायनामाइट शो के ऊपर हमें यहाँ पर डार्बी एलन का बैक स्टेज इंटरव्यू देखने को मिला, जहाँ पर डार्बी के इस इंटरव्यू के अंदर वो यहाँ पर एईडब्ल्यू के टैग टीम चैंपियनशिप को लेकर बात कर रहे होते गए, तभी यहाँ पर यंग बक्स डार्बी को इंटरप्ट करते गए और यंग बक्स एईडब्ल्यू के अंदर डार्बी एलन के फ्यूचर को लेकर बात करते गए, जहाँ पर यंग बक्स ये कहते गए कि एईडब्ल्यू से स्टिंग के रिटायर होने के बाद डार्बी एलन को यंग बक्स के साथ मिल जाना चाहिए और ये तीनों एईडब्ल्यू के अंदर मिलके एक नया ट्रियो फैक्शन बनाएंगे, जिससे कि ये तीनों एईडब्ल्यू को डोमिनेट करेंगे। बट गाइस यहाँ पर डार्बी एलन यंग बक्स के ऑफर को रिजेक्ट करके बैक स्टेज एरिया से वॉकआउट कर जाते गए, जिसके बाद कि आज एईडब्ल्यू डायनामाइट के मेन इवेंट के ऊपर हमें यहाँ पर स्वर्व एक्शन में देखने को मिलते गए और Swerve Strickland के इस मैच के लिए समोआ जो कमेंट्री टेबल को ज्वाइन करते गए, बल्कि क्योंकि स्वर्व के अपोनेंट मिस्ट्री होते गए तो गाइस ये बंदा और कोई नहीं बल्कि hall of famer Rob Van Dam होते गए। और एईडब्ल्यू के डायनामाइट शो के ऊपर आज यहाँ पर आरबीडी लंबे टाइम के बाद उनका रिटर्न करते गए, जहां पर मैच के शुरू होने से पहले हैंगमैन एडम पेज इस चीज को कंफर्म करते गए कि ये मैच यहाँ पर आज यहाँ पर कोई नॉर्मल मैच ना हो के बल्कि हार्डकोर मैच होने वाला है। और इसके बाद आज एईडब्ल्यू के डायनामाइट शो के ऊपर हमें यहाँ पर स्वर्व और आरबीडी के बीच में एक जबरदस्त मैच देखने को मिलता है, जहां पर जब इस मैच के अंदर आरबीडी उनके लेग ड्रॉप के साथ फ्रॉग स्प्लैश हिट करके मैच को जीतने की कोशिश करते गए तो ब्रायन केज मैच के अंदर इंटरफियर करते गए, बट गाइस यहाँ पर ब्रायन कुछ ज़्यादा कुछ करते उससे पहले ही हुक यहाँ पर ब्रायन केज पर अटैक कर देते गए और इसके बाद फाइनली एंडिंग के ऊपर स्वर्व यहाँ पर आरबीडी पर उनका स्टॉम्प हिट करके इस मैच को नीट एंड क्लियर जीत जाते गए, जहां पर मैच के ओवर होते ही हैंगमैन एडम पेज अरीना के अंदर अराइव होते गए और वो यहाँ पर एईडब्ल्यू के नेक्स्ट वीक डायनामाइट शो के ऊपर Swerve Strickland को one on one single match में चैलेंज करते गए। और बेसिकली यहाँ पर इस चीज़ को ऐसे सेट किया जाता है कि जो भी नेक्स्ट वीक इस मैच को जीतेगा वो यहाँ पर समोआ जो को वर्ल्ड टाइटल के लिए चैलेंज करेगा।